अध्याय चार, वायु। क्या आप जानते हैं कार्बन डाइऑक्साइड वायुमंडल में फैलकर पृथ्वी से विकिरित ऊष्मा को पृथ्वी पर रोककर ग्रीन हाउस प्रभाव पैदा करती है, इसलिए इसे ग्रीन हाउस गैस भी कहते हैं। और इसके अभाव में धरती इतनी ठंडी हो जाती कि इस पर रहना असंभव होता है। किंतु जब कारखानों एवं कार के धुएँ से वायुमंडल में इसका स्तर बढ़ता है तब इस ऊष्मा के द्वारा पृथ्वी का तापमान बढ़ता है। इसे भूमंडलीय तापन यानी ग्लोबल वार्मिंग कहते हैं। तापमान में इस वृद्धि के कारण पृथ्वी के सबसे ठंडे प्रदेश में जमी हुई बर्फ पिघलती है, जिसके परिणाम स्वरूप समुद्र में जल स्तर में वृद्धि होती है, जिससे तटीय क्षेत्रों में बाढ़ आ जाती है। दीर्घ अवधि में इसके कारण जलवायु में अत्यधिक परिवर्तन हो सकता है, जिसके फलस्वरूप कुछ पौधों एवं पशु लुप्त हो सकते हैं। हमारी पृथ्वी चारों ओर से वायु की घनी चादर से घिरी हुई है, जिसे वायुमंडल मंडल कहते हैं। पृथ्वी पर सभी जीव जीवित रहने के लिए वायुमंडल पर निर्भर हैं। यह हमें सांस लेने के लिए वायु प्रदान करता है एवं सूर्य की किरणों के हानिकारक प्रभाव से हमारी रक्षा करता है। यदि सुरक्षा की यह चादर न हो तो हम दिन के समय सूर्य की गर्मी से तप्त होकर जल सकते हैं एवं रात के समय ठंड से जम सकते हैं। अतः यह वायु वायु राशि वह वायु राशि है जिसे जिसने पृथ्वी के तापमान को रहने योग्य बनाया है। वायुमंडल का संगठन। क्या आप जानते हैं कि वायु का उपयोग हम सांस लेने के लिए करते हैं? वास्तव में वह अनेक गैसों का मिश्रण होती है। नाइट्रोजन तथा ऑक्सीजन ऐसी दो गैसें हैं जिनसे वायुमंडल का बड़ा भाग बना है। Carbon dioxide, helium, ozone, argon एवं हाइड्रोजन कम मात्रा में पाई जाती है। इन गैसों के अलावा धूल के छोटे छोटे कण भी हवा में मौजूद होते हैं। चित्र 4.1 में वृत्ता वृत्तरेखा दिया गया है, जिसमें जिसमें वायु के विभिन्न संगठनों के प्रतिशत दर्शाए गए हैं। नाइट्रोजन वायु में सर्वाधिक पाई जाने वाली गैस है, जबकि हम सांस लेते हैं तब फेफड़ों का कुछ नाइट्रोजन भी ले लेते हैं और फिर उसे बाहर निकाल देते हैं। वायु का संगठन का द्वारा नाइट्रोजन 78 परसेंट है हमारे वायुमंडल में, ऑक्सीजन 21 परसेंट है, अन्य गैसें zero point zero four percent है, आर्गन ज़ीरो पॉइंट आर्गन गैस है नाइन नाइन थ्री परसेंट और carbon dioxide zero point zero zero three percent है। परंतु पौधों को अपने जीवन के लिए नाइट्रोजन की आवश्यकता होती है। वे सीधे वायु से नाइट्रोजन नहीं ले पाते। मृदा तथा पौधों की जड़ों में रहने वाले जीव जीवाणु वायु से नाइट्रोजन लेकर इन इनका इसका स्वरूप बदल देते हैं, जिससे पौधों पौधे इसका प्रयोग कर सके। ऑक्सीजन वायु में प्रचुरता में मिल, मिलने वाली दूसरी गैस है। मुख्यतः यह तथा पशु सांस लेने वाली वायु से ऑक्सीजन प्राप्त करते हैं। हरे पादप प्रकाश संश्लेषण द्वारा ऑक्सीजन उत्पन्न करते हैं। इस प्रकार वायु में ऑक्सीजन की मात्रा समान बनी रहती है। यदि हम वृक्ष काटते हैं तो यह संतुलन बिगड़ सक जाता है। कार्बन डाइऑक्साइड अन्य महत्वपूर्ण गैस। हरे पादप अपने भोजन के रूप में कार्बन डाइऑक्साइड का प्रयोग करते हैं और ऑक्सीजन वापस देते हैं। मनुष्य और पशु कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकालते हैं, परंतु मनुष्यों तथा पशुओं द्वारा बाहर छोड़े जाने वाली कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा पादपों द्वारा प्रयोग की जाने वाली गैस के बराबर होती है, जिससे यह संतुलन बना रहता है। परंतु यह संतुलन कोयला तथा खनिज तेल आदि ईंधनों के जलाने से गड़बड़ा जाता है। वे वायुमंडल की में प्रतिवर्ष करोड़ों टन कार्बन डाइऑक्साइड की बढ़ोतरी करते हैं। परिणाम स्वरूप कार्बन डाइऑक्साइड का बढ़ा हुआ आयतन पृथ्वी की मौसम तथा जलवायु को प्रभावित करता है। क्या आप जानते हैं जब वायु गर्म होती है तो फैलती है तो हल्की होकर ऊपर उठती है। ठंडी वायु सघन और भारी होती है, इसलिए इसमें नीचे रहने की प्रवृत्ति होती है। गर्म वायु के ऊपर उठने पर आसपास के क्षेत्र क्षेत्रों में ठंडी वायु रिक्त स्थान को भरने के लिए वहाँ आ जाती है। इस प्रकार वायु चक्र चलता रहता है। क्या भूमंडलीय तापन आज के विश्व में एक गंभीर समस्या है? बिल्कुल है। Global warming can bring back Jurassic era. वायुमंडल की संरचना। हमारा वायुमंडल पांच परतों में विभाजित है जो पृथ्वी की सतह से आरंभ होती है। यह है क्षोभ मंडल, समताप मंडल, मध्य मंडल, बाह्य मंडल बाह्य मंडल एवं बहिर्मंडल। क्षोभ मंडल, यह क्षोभ मंडल के बारे में दिया हुआ है, जैसे यहाँ पे एक्सप्लेन किया हुआ है। क्षोभ मंडल हवाई जहाज यहाँ पे उड़ता है। समताप मंडल और क्षोभ मंडल के बीच में समताप मंडल, मध्य मंडल, मध्य सीमा, वायु बहिर्मंडल। क्षोभ मंडल के बारे में पढ़ते हैं। यह परत वायुमंडल की सबसे महत्वपूर्ण परत है। इसकी औसत ऊंचाई तेरह किलोमीटर है। हम इसी मंडल में मौजूद वायु में सांस लेते हैं। मौसम की लगभग सभी घटनाएं जैसे वर्षा, कोहरा और ओलावर्षण इसी परत के अंदर होती है। समताप मंडल, क्षोभ मंडल के ऊपर का भाग समताप मंडल कहलाता है। यह लगभग पचास किलोमीटर की ऊंचाई तक फैला है। यह परत बादलों एवं मौसमी घटनाओं से लगभग मुक्त होती है। इसके फलस्वरूप यहाँ की परिस्थिति हवाई उड़ान के लिए आदर्श होती है। समताप मंडल की एक महत्वपूर्ण विशेषता यह है कि इसमें ओजोन गैस की परत होती है। यह परत सूर्य से आने वाली हानिकारक गैस से हमारी रक्षा करती है। मध्य मंडल, यह वायुमंडल की तीसरी परत है। यह समताप मंडल के ठीक ऊपर होती है।
यह लगभग बीस अस्सी से अस्सी किलोमीटर की ऊंचाई तक फैली है। अंतरिक्ष से प्रवेश करने वाले उल्का पिंड इस परत में आने पर जल जाते हैं। बाह्य वायुमंडल। बाह्य वायुमंडल में बढ़ती ऊंचाई के साथ तापमान अत्यधिक तीव्रता से बढ़ता है। आयन मंडल इस परत का एक भाग है। यह अस्सी से चार सौ किलोमीटर तक फैला है। रेडियो संचार के लिए इस परत का उपयोग होता है। वास्तव में पृथ्वी से प्रसारित रेडियो तरंगें इस परत द्वारा पुनः पृथ्वी पर परावर्तित कर दी जाती है। बहिर्मंडल के बारे में जानते हैं। बड़ी वायुमंडल की सबसे ऊपरी परत को बहिर्मंडल के नाम से जाना जाता है। यह वायुमंडल की पतली परत होती है। हल्की गैसें जैसे हीलियम एवं हाइड्रोजन यहीं से अंतरिक्ष में तैरती रहती हैं। मौसम एवं जलवायु। क्या आज वर्षा होगी? क्या आज दिन साफ होगा और धूप निकलेगी? कितनी ही बार हम हमने क्रिकेट प्रेमियों के मुँह से एक दिवसीय मैच के भविष्य पर अनुमान लगाते सुना होगा। यदि हम कल्पना करें कि हमारा शरीर एक रेडियो है और मस्तिष्क उस उसके स्पीकर, तो मौसम वह है जो इसके नियंत्रण बटनों से छेड़छाड़ करता रहता है। मौसम वायुमंडल की प्रत्येक घंटे तथा दिन प्रतिदिन की स्थिति होती है। आर्द्र एवं गर्म मौसम किसी को भी चिड़चिड़ा बना सकती है। अच्छा हवादार मौसम हमें आनंद देता है और हम घूमने की योजना भी बना सकते हैं। मौसम नाटकीय रूप से दिन प्रतिदिन बदलता है, किंतु दीर्घकाल में किसी स्थान का औसत मौसम उस समय की जलवायु बताता है। क्या अब आप समझ गए हैं कि मौसम का दैनिक पूर्वानुमान क्यों करते हैं? आओ कुछ करके सीखें। स्थानीय समाचार समाचार पत्र से दस दिन के मौसम रिपोर्ट लिखिए एवं मौसम में बदलाव का अवलोकन करें। क्या आप जानते हैं, यह जानकार जानकार आपको आश्चर्य होगा कि पृथ्वी सूर्य की ऊर्जा के इतना भाग का केवल एक दो अरबवा ही प्राप्त करती है। तापमान क्या होता है? आज प्रतिदिन जिस तापमान का अनुभव करते हैं वह वायुमंडल की तापमान होता है। आप वायुमंडल में मौजूद ताप एवं शीलता के कारण परिणाम को तापमान कहते हैं। वायुमंडल का तापमान केवल दिन और रात में ही नहीं बदलता, बल्कि ऋतुओं के अनुसार भी बदलता है। शीत ऋतु की अपेक्षा ग्रीष्म ऋतु ज़्यादा गर्म होती है। आपतन एक महत्वपूर्ण कारक है जो तापमान के वितरण को प्रभावित करता है। सूर्य से आने वाली वह ऊर्जा जिसे पृथ्वी रोक लेती है, आपतन कहलाती है। आपतन सूर्यताप की मात्रा भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर घटती है, इसलिए तापमान उसी प्रकार घटता है।
मौसम की जानकारी के लिए यंत्र वर्षा मापी वर्षा की मात्रा मापता है और वात दिग्दर्शी पवन की दिशा को ये मापता है। ताप मापी क्या होता है? तो ताप मापता है। वायु दापी क्या होता है? जो वायु दाब मापता है। क्या क्या अब आप समझ गए होंगे कि ध्रुव बर्फ से क्यों ढके हुए थे। यदि पृथ्वी का तापमान अत्यधिक बढ़ जाता है तो गर्मी इतनी इतनी गर्म हो जाती है कि यहाँ कुछ फसलें नहीं उग सकेगी। गाँवों की अपेक्षा नगरों का तापमान बहुत अधिक होता है। दिन के समय में एसफाल्ट से बनी सड़कें एवं धातु और कंक्रीट से बने भवन गर्म हो जाते हैं। रात के समय यह ऊष्मा मुक्त हो जाती है। नगर के भीड़ वाले ऊँचे भवन मार्ग में वायु को रोक सकते हैं, जिससे नगरों का तापमान बढ़ जाता है। क्या आप जानते हैं तापमान को मापने तापमान को मापने की मानक इकाई डिग्री सेल्सियस का इसका आविष्कार एंडर्स सेल्सियस ने किया था। सेल्सियस पैमाने पर जल ज़ीरो डिग्री सेल्सियस पर जमता है एवं हंड्रेड डिग्री सेल्सियस पर उबलता है। वायु दाब। यह जानकर आपको आश्चर्य होगा कि वायु हमारे शरीर पर उच्च ताप के साथ बल लगाती है, किंतु हम इसका अनुभव नहीं करते। यह इसलिए होता है क्योंकि वायु का दाब हमारे ऊपर सभी दिशाओं से लगता है और हमारा शरीर विपरीत बल लगाता है। पृथ्वी की सतह पर वायु के भार द्वारा लगाया गया दाब वायु दाब कहलाता है। वायुमंडल में ऊपर की ओर जाने पर दाब तेज़ी से गिरने लगता है। समुद्र स्तर पर वायु दाब सर्वाधिक होता है और ऊंचाई पर जाने पर यह घटता जाता है। वायु दाब का क्षैतिज वितरण किसी स्थान पर उपस्थित वायु के ताप द्वारा प्रभावित होता है। अधिक तापमान वाले क्षेत्र में वायु गर्म होकर ऊपर उठती है। यह निम्न वाल दाब वाले क्षेत्र क्षेत्र बनाता है। निम्न दाब वायु बादल युक्त आकाशीय एवं नम मौसम के साथ जुड़ा होता है। कम तापमान वाले क्षेत्रों की वायु ठंडी होती है। इसके फलस्वरूप यह भारी होती है। भारी एवं निमज्जित होकर उच्च दाब क्षेत्र बनती है। उच्च दाब क्षेत्र के कारण स्पष्ट एवं स्वच्छ आकाश होता है। वायु सदैव उच्च दाब क्षेत्र से निम्न दाब के क्षेत्र की ओर गमन करती है। वेरी इंपॉर्टेंट है। क्या आप जानते हैं कि चाँद पर वायु नहीं है, अतएव वहाँ वायु दाब भी नहीं है। अंतरिक्ष यात्री जब चाँद पर जाते हैं तो वे विशेष रूप से सुरक्षित हवा से भरी हुई अंतरिक्ष पोशाक पहनते हैं। यदि वे इस अंतरिक्ष पोशाक को न पहने तो अंतरिक्ष यात्रियों के शरीर के द्वारा विपरीत बल लगने के कारण उनकी रक्त शिराएँ फट सकती हैं, जिससे अंतरिक्ष यात्री रक्तस्राव हो सकता है। पवन।
उच्च दाब क्षेत्र से निम्न दाब क्षेत्र की ओर वायु की गति को पवन कहते हैं। आप पवन को काम करते देख सकते हैं। यह जब यह सड़क पर गिरी पत्तियों को उड़ा उड़ाती अथवा तूफान के समय पेड़ों को उखाड़ देती है। कभी कभी जब पवन धीरे बहती है तो आप इसे महीन धूल या धुएँ को उड़ाते देख सकते हैं। कभी कभी पवन इतनी तेज होती है कि इससे विपरीत दिशा के चलना कठिन हो जाता है। आपने अवश्य अनुभव किया होगा कि तेज पवन में छाता लेकर चलना आसान नहीं है। तीन अन्य उदाहरण सोचिए जब तेज पवन के कारण आपके लिए समस्या उत्पन्न हुई है। पवन को मुख्यतः तीन प्रकारों से विभाजित किया जा सकता है। क्या आप जानते हैं पवन पवन का नाम उसके आने की दिशा के आधार पर निर्धारित होता है। उदाहरण के लिए पश्चिम से आने वाले पवन को पछुआ पवन कहते हैं। अस्थायी पवनें क्या होती हैं? व्यापारिक पश्चिमी एवं पूर्वी पवनें अस्थायी पवनें होती है। ये वर्ष भर लगातार निश्चित दिशा में चलती रहती हैं, इसलिए इन्हें अस्थायी पवनें कहते हैं। मौसमी पवनें क्या होते हैं? ये पवनें विभिन्न ऋतुओं में अपनी दिशा बदलती रहती है। उदाहरण के लिए भारत में मानसूनी पवनें हैं। स्थानीय पवनें क्या होती है? ये पवनें किसी छोटे क्षेत्र में वर्ष या दिन के किसी विशेष समय में चलती है। उदाहरण के लिए स्थल एवं समुद्री समीर। क्या आपको भारत के उत्तरी क्षेत्र की गर्म एवं शुष्क स्थानीय पवन याद है? इसे लू कहते हैं। प्रमुख वायु दाब पेटियाँ, उच्च दाब यहाँ है और भूमध्य रेखीय दाब जिसे डोलड्रम कहते हैं, यहाँ पे भी उच्च दाब है। ध्रुवीय पूर्व पवनें इधर से इधर बह रही है। सनातन पछुआ पवनें ऐसे बह रही है। उपोष्ण हॉर्स अक्षांश इधर से उत्तर पूर्वी पवनें बह रही हैं। सनातन पछुआ पवनें। अधो ध्रुवीय निम्न दाब, उपोष्ण उच्च हॉर्स हॉर्स अक्षांश इसको बोला जाता है। डोलड्रम जो भूमध्य रेखीय निम्न दाब पर होता है। चक्रवात, प्राकृतिक आवेश। भारत के समुद्री तट पर स्थित ओडिशा में बंगाल की खाड़ी से उठने वाली चक्रवातों का खतरा बना रहता है। सत्रह से अठारह अक्टूबर उन्नीस सौ निन्यानवे के राज्य में पाँच जिलों में चक्रवात आया। उनतीस अक्टूबर उन्नीस सौ निन्यानवे को एक अन्य महाचक्रवात आया जिसने राज्य के के एक बड़े भाग में तबाही मचाई। मुख्यतः पवन का वेग, वर्षा तथा ज्वारीय प्रोत्कर्ष से हानियाँ हुई। दो सौ साठ किलोमीटर प्रति घंटा तक के वेग चलने वाली पवन छत्तीस घंटे से भी ज़्यादा समय तक चलती रही।
तीव्र तीव्र वेग वाली इस पवन ने पेड़ को उखाड़ दिया और कच्चे घरों को नष्ट कर दिया। अनेक औद्योगिक भवनों तथा अन्य घरों की छतों, छतें भी उड़ गई। विद्युत आपूर्ति एवं टेलीफोन लाइनें पूरी तरीके से कट गई। चक्रवात के फलस्वरूप लगातार तीन दिनों तक भारी वर्षा होती रही। इन वर्षों, वर्षा के कारण उड़ीसा की प्रमुख नदियों में बाढ़ आ गई। चक्रवाती पवनों के कारण उठी ज्वारीय तरंगें स्थल पर 20 किलोमीटर तक आ गई और फलस्वरूप तटीय क्षेत्रों में भयानक तबाही हुई। अचानक सात से दस मीटर ऊँची ज्वारीय तरंगें आ गई, जिसके कारण तैयार खड़ी धान की फ़सल पूरी तरीके से नष्ट हो गई थी। चक्रवात द्वारा विनाश का ये चित्र है। 25 अक्टूबर उन्नीस सौ निन्यानवे को पूर्वी पोर्ट ब्लेयर के निकट थाईलैंड की खाड़ी अवदाब के कारण यह चक्रवात उत्पन्न हुआ और यह धीरे धीरे पश्चिम की दिशा में बढ़ने लगा, उत्तर पश्चिम दिशा में। गहन हो, गहन होकर इसे महाचक्रवात का रूप धारण कर लिया और 29 अक्टूबर को सुबह साढ़े दस बजे उड़ीसा के इसे इरेसामा एवं बालीकुंडा के बीच के क्षेत्रों को प्रभावित किया। इस चक, महाचक्रवात ने भुवनेश्वर, कटक और अट्ठाईस तटीय नगरों सहित उड़ीसा के पूरे तट को बर्बाद कर दिया। इससे लगभग 130 लाख लोग प्रभावित हुए। बहुत बड़ी संख्या में पशुओं की मौत हो गई। धान, सब्जियों एवं फलों की खा, खाड़ी फ़सलों का भी भारी नुकसान हुआ। ज्वारीय प्रोत्कर्ष के उत्पन्न हुई लवणता के कारण कृषि योग्य विशाल भू क्षेत्र उपजाऊ हो गए। साल, सागवान एवं बाँस के बागवान वाले विशाल भू क्षेत्र नष्ट हो गए। पारादीप एवं कोणार्क के बीच स्थित मैंग्रोव के जंगल लुप्त भी, भी लुप्त हो गया। आर्द्रता, चक्रवाती वर्षा, आर्द्रता क्या होती है? जब जल पृथ्वी एवं विभिन्न जलाशयों से वाष्पित होता है तो यह जलवाष्प बन जाता है। वायु में किसी भी समय जलवाष्प की मात्रा को आर्द्रता कहते हैं। जब वायु की जलवाष्प की मात्रा अत्यधिक होती है तो इसे हम आर्द्र दिन कहते हैं। जैसे जैसे वायु गर्म होती जाती है, इसकी जलवाष्प धारणा धारण करने की क्षमता बढ़ती जाती है और इस प्रकार यह और अधिक आर्द्र हो जाती है। आर्द्र दिन में कपड़े सूखे सूखने के काफ़ी समय लगता है। हमारे शरीर से पसीना आसानी से नहीं सूखता और हम असहज महसूस करते हैं। जल, जब जलवाष्प ऊपर उठता है तो यह ठंडा होना शुरू हो जाता है। जलवाष्प संघनित होकर ठंडा होकर जल की बूंद बनते हैं। बादल इन्हीं जल की जल बूंदों का एक समूह होता है। जब जल की ये बूंदें इतनी भारी हो जाती है कि वायु में तैर न सके, तब ये वर्षण के रूप में नीचे आ जाती है। आकाश में उड़ते हुए जेट हवाई जहाज़ अपने पीछे सफ़ेद पथ छोड़ते हैं। इसके, इनके इंजनों से निक, निकली नमी संघनित हो जाती है। वायु के गतिमान न रहने की स्थिति में यह संघनित नमी कुछ देर तक पथ के रूप में दिखाई देती है। पृथ्वी पर जल के रूप में गिरने वाला वर्षण वर्षा कहलाता है। ज़्यादातर भौम जल वर्षा जल से प्रभावित हो, प्राप्त, जल से प्राप्त होता है।
पौधे जल संरक्षण में मदद करते हैं। जब पहाड़ी पार्श्वों से पेड़ काटे जाते हैं तो वर्षा जल अनावृत पहाड़ों से नीचे बहता है एवं निचले इलाकों में बाढ़ का कारण बनता है। क्रियाविधि के आधार पर वर्षा के तीन प्रकार होते हैं संवहनी वर्षा, पर्वतीय वर्षा एवं चक्रवाती वर्षा। चक्रवाती वर्षा, पर्वतीय वर्षा और संवहनी वर्षा। वर्षा के प्रकार दिए हुए हैं यहाँ पे। पौधों तथा जीव जंतुओं के जीवित रहने के लिए वर्षा बहुत महत्वपूर्ण है। इससे धरातल को ताज़ा जल प्रदान होता है। यदि वर्षा कम हो तो जल की कमी तथा सूखा हो जाता है। इसके विपरीत अगर वर्षा अधिक हो तो बाढ़ आ जाती है। वर्षण के दूसरे रूप हिम, सहिम वृष्टि तथा ओला है।